तो दोस्तों इससे पहले मैं आप लोगों को नोकिया एक्स के बारे में बताया था और अब इस फ़ोन के बारे में बहुत सारा न्यूज़ मिला है, जैसे कि ये फ़ोन फाइव जी होने वाला है। और दोस्तों नोकिया एक्स दो वेरिएंट में लॉन्च होगा, जैसे कि फर्स्ट वेरिएंट होगा जिसमें एक सौ आठ मेगापिक्सल का क्वाड रियर कैमरा मिलेगा और सेकंड वेरिएंट में चौंसठ मेगापिक्सल का क्वाड रियर कैमरा मिलेगा। और जैसे कि आप लोग भी जानते हैं नोकिया धीरे धीरे मार्केट में कमबैक कर रहा है और इसीलिए मार्केट में पकड़ बनाने के लिए नोकिया एक्स को लॉन्च करेगा बहुत ही लो प्राइस में और ऊपर से ये फ़ोन बहुत ज़्यादा प्रीमियम भी होने वाला है। तो आप अगर नोकिया एक्स के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो में मैं आप लोगों को नोकिया एक्स के बारे में बताऊँगा, जैसे कि इस फ़ोन की कन्फर्म specification, प्राइस और Launch Date के बारे में। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं इस फ़ोन की डिज़ाइन के बारे में। तो यहाँ पर फ़ोन की बैक साइड में silk polycarbonate super anti glass देखने को मिलेगा, जिससे फ़ोन बहुत ज़्यादा चमकने के साथ साथ ग्लॉसी लुक भी देगा। तो जैसे कि मैं आप लोगों को बताया नोकिया एक्स दो वेरिएंट में लॉन्च होगा, तो फ़ोन का डिज़ाइन बिल्कुल सेम होने वाला है। फ़ोन की टॉप साइड में क्वाड रियर कैमरा देखने को मिलेगा, जिसका मेन सेंसर होने वाला है एक सौ आठ मेगापिक्सल का और एक में होगा चौंसठ मेगापिक्सल का, यानी कि ये प्राइमरी लेंस होगा और इसमें सोनी का सेंसर यूज़ किया जाएगा। और उसी के साथ एक आठ मेगापिक्सल का ultra wide angle lens, five megapixel का टेलीफोटो लेंस और एक टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर देखने को मिलेगा। और गाइस कैमरा का मामले में नोकिया बहुत ही ज़बरदस्त है, ये हम सब जानते हैं। तो चलिए और आप जान लेते हैं इस फोन की डिस्प्ले के बारे में। तो दोस्तों इस फोन में आपको six point five six inch का full H D plus one twenty hertz refresh super AMOLED display panel देखने को मिलेगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर इस फोन में एक ऐसा फीचर्स दिया गया है जिसका मदद से आप अपनी फ़ोन को बिना टच किए हुए भी आप अपनी आँख के इशारे से इस फ़ोन को यूज़ कर पाएंगे। तो है ना कमाल के फीचर्स। दोस्तों इसी बात पे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है मोबाइल ट्रांस, जो कि वंडरशेयर का प्रोडक्ट है और इसको आप बिल्कुल ट्रस्ट कर सकते हैं। इस सॉफ्टवेयर की मदद से आप अपनी किसी भी फ़ोन की डाटा को किसी भी फ़ोन में बहुत ही जल्द ट्रांसफ़र कर पाएंगे। जैसे कि मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर लेने के बाद ओपन कर लेना है और यहाँ पर मोबाइल ट्रांसफ़र में क्लिक कर लेना है। इस सॉफ्टवेयर से WhatsApp की डाटा को भी आप ट्रांसफ़र कर पाएंगे। और यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है डिवाइस को, मतलब कौन सी डिवाइस से कौन सी डिवाइस में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, और उसके बाद वो आपको सिलेक्ट कर लेना है जो चीज़ आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। इतना कर लेने के बाद दोस्तों आपको क्लिक करना है स्टार्ट पे और आपसे कुछ परमिशन मांगेगा फ़ोन में तो आपको दे देना है। और यहाँ पर ट्रांसफ़र हो रहा है तो आपको कुछ देर वेट करना है और आपका डाटा जो भी है वो ट्रांसफ़र हो जाएगा। दोस्तों ये सब कुछ आप सिर्फ और सिर्फ सत्रह डॉलर में कर सकते हैं। मैं सॉफ्टवेयर के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप अगर इस लिंक से डाउनलोड करते हैं तो आपको इंस्टेंटली फोर्टी परसेंट तक ऑफ मिलेगा। और यहाँ पर दोस्तों सेल्फी के लिए ट्वेंटी मेगापिक्सल का पॉपअप कैमरा देखने को मिल सकता है, जो कि टेन एट्टी पी पर आपका full H D video record कर सकता है। और अब बात कर लेते हैं इस फोन की प्रोसेसर के बारे में। तो दोस्तों इस फोन में आपको MediaTek Dimensity eight hundred twenty का चिपसेट देखने को मिलेगा, जो कि रन करता है two point four gigahertz octa core clock speed पे। और दोस्तों ये चिपसेट फाइव जी नेटवर्क को सपोर्ट करता है एंड मोर देन साथ ही साथ ये फोन दो रैम वेरिएंट में लॉन्च होगा, जो कि है Six G B one twenty eight G B और eight G B one twenty eight G B. तो आप कौन सा लेना चाहेंगे आप मुझे कमेंट में ज़रूर बोलिएगा। और सबसे लास्ट में बात कर लेते हैं इस फ़ोन की बैटरी के बारे में। तो दोस्तों इस फ़ोन में आपको पाँच हज़ार एम एच की बहुत बड़ा बैटरी देखने को मिलेगा, जो कि थर्टी वाट का फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है और उसके साथ type C port, three point five M M का ऑडियो जैक भी देखने को मिलेगा। और अब बात कर लेते हैं इस फोन की प्राइसिंग के बारे में और Launch Date के बारे में। तो दोस्तों इस फोन का जो बेस वेरिएंट है, मतलब six G B one twenty eight G B वाला, इसका प्राइस शायद से तेरह से चौदह हज़ार रेंज से स्टार्टिंग हो सकता है। और जैसे कि मैं आप लोगों को पहले ही बताया था, इस फ़ोन की प्राइस बहुत ही कम होगा। कम इसलिए क्योंकि ये फ़ोन फिर से मार्केट में पकड़ बनाएगा और ये फ़ोन सबसे पहले चाइना में लॉन्च होगा, उसके बाद आएगा इंडिया में। और अभी चाइना और इंडिया में कुछ दिक्कत चल रहा है, इसलिए थोड़ा सा लेट हो सकता है। और नोकिया भी चाइना का है।